डिए है ओके वाट इस ट्राइश के शहरोड है ऐसा को यहां पर यहां पर यह है कि यह हम राइक सिरीज ओक इंफिन सकते हैं तो इसके अंदर से हम सिलेक्टिव सब्सक यहां पर मैं नहीं देखो इसका एक्जाम्पल दिया हुआ है यह one प्लस x by one factorial plus x square by two factorial plus x cube by three factorial plus dot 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 अब यहाँ पिया होय'? मैंने यह इतना यह अगए इतना जो portion था मैने trunk कर दिया है means trunk का म abonn podem क्या होते है निकाल देना यहाँ पर मैंने क्या किया किया यह आगे का यह portion रखा पीछे वाला निकाल दया अब यह जो हमारा जो step मिला उसके उपर जो भी process करेंगे बरोबर उसको बोलते हैं truncation ओके तो यह बात हुई for infinite sum के लिए ओके for example हम बात करें के example में मैंने लिया e raise to x is equal to 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus dot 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 अब देखो हमको यह मालूम है कि हम infinite addition तो नहीं कर सकते हैं तो हम ऐसा तो कर सकते हैं इसको trunk कर सकते हैं तो मैं एक काम करूँ first, second, third, fourth तक लूँँगा और fifth term से मैं omit कर दूँँगा तो उसको trunkation बोलते हैं तो क्या हो जाएगा तो 1 plus 2 plus 3 plus 4 तो यह मैंने trunkation कर दिया और e raise to x और यहाँ पर मैं t से define करूँगा it's a trunkation term means trunkation किया हुआ यह term है means पीछे वाले को हम निकाल देते हैं जितने step नहीं चीए उसको निकाल देते हैं trunkation बोलते हैं नाँ अब उसके बेस पर हम एक example देखेंगे यहाँ पर एक example दिये हो है the value of y is given by the solution yx is equal to 1 plus x plus x square plus x cube plus x raise to 4 for 0 less than x less than 1 find the exact value of the y and the error in the value of y due to the trunkation by the dropping the term x4 for 0.2 and 0.6 अब यह बहुत थ्रोड़ा लंबा च्रोड़ा example है पर हम इसको समझ लेते हैं short form में कि यहाँ पर एक equation दिया है जैसे मैंने पीछे लिखा था है यहाँ पर दिया हुए देखो क्या लिखा हुआ है yx is equal to 1 plus x plus x square plus x cube plus x is to 4 ओके अब मुझे ट्रंकेशन करना है मिन्स यहाँ पर से step निकालना है कहां तक रखना है पर वो देख लेते हैं देखो due to truncation by dropping the term x4 means x4 वाल हमको drop करना है मिन्स हमको निकाल देना है उसके बाद हमको answer क्या मिलेगा हमको देखना है तो यहाँ पर x is equal to 0.2 दिया हुआ है x is equal to 0.6 दिया हुआ है दो value यहाँ पर दी हुए है one by one हम इसके अंदर put करेंगे तो पहले हम 0.2 put कर रहे है और error conscious कितनी generate होती है वो check करेंगे तो यहाँ पर हमारा question है तो exit value क्या यह है तो मैंने यह लिख दिया y is equal to 0.2 यह हमारा था means यह हमारा ऐसे लिख सकते है y of x is equal to 1 plus x plus x square plus x cube plus x raise to 4 अब x की value मैंने 0.2 put की तो क्या होगा 1 plus 0 x की value 0.2 x की value 0.2 x की value 0.2 x की value 0.2 1 plus 0.2 plus 0.2 square 0.2 cube 0.2 raise to 4 उसकी सारे जो calculator में चेक कर लेने का तो value आएगा 1 plus 0.2 plus 0.04 plus 0.08 plus 0.0016 अब यह सब का total करोगे तो यह मुझे मिल जाएगा 1.2496 अब यह बिना truncation वाला है means truncation में क्या करना था हमको x raise to 4 यहाँ पर निकालना था देखो यहाँ पर mention किया हुआ है क्या mention किया हुआ है कि truncation by dropping the term x4 means x4 को निकालने के बाद क्या होता है तो देखो यह तो हमने किया x raise to 4 तक का जो मैंने यह total किया हुआ है अब हम क्या करेंगे देखो after truncation of term x raise to 4 उसके बाद क्या होगा हमने निकाल दिया तो देखो यहाँ पर हम निकाल देंगे तो y of 80 okay 80 t specifically for truncation है और हम क्या करेंगे 1 plus x plus x square plus x cube देखो यहाँ पर x raise to 4 नहीं लिखा है देखो अब x की value हम 0.2 0.2 0.2 रख दिये और x raise to 4 वारा step हमने लिखा नहीं है क्यों क्यों कि यहाँ पर हमको ट्रंक करना है मिस निकाल देना है कौन से टम को x raise to 4 तो 1 का 1 0.2 0.2 square 0.04 plus 0.2 cube 0.008 total करो तो मिल जाएगा 1.248 अब यहाँ पर आगे क्या करेंगे कि अब error कितनी जन्रेट होई अब मैं देखो मैंने उपर वाले टम में क्या लिखा था x raise to 4 तक गया नीचे वाले टम में क्या था x raise to 3 तक200 गया तो यहाँ पर हमने टरंक कांसा करना करना था एक्स purity 4 वाला टम हम उनने टरंक करना था हमने चरुक्त कर दिया तो उसके जोúa वायलू इसके राप 1991 ने कितना जन्रेश एर्रेट करने वाला मैंना उसके बाद का जो था वहां पे रख दिया तो इटी इस इकोल डू 0.0016 मिन्स अगर हम लास्ट कर रहे हैं तो इतना एरर हमारा जन्रेट होगा टूंकेशन के मैथड के अंदर अच्छा यह तो बात की यहां पर 0.002 के लिए अब हम बात करेंगे एक इस इको है तो यह सबका टोटल कर रहे हो तो यह मिल जाएगा ओके अब यह कौनसा मिला कि जब truncation नहीं किया था means x raise to 4 हमने count किया हुआ है अब देखो after truncation term x4 अब after truncation कैसा होता है यह होता है तो इसमें होगा क्या देखते हैं ओके अब इसमें होगा क्या कि y is equal to 0.2 अब देखो y is equal to 0.6 t is equal to 1 plus x plus x square plus x cube तो x raise to 4 में है ट्रंक कर दिया देखो तो यह x की value 0.6 रख नहीं है रख दी यहां पर square है यहां पर cube है कर लो calculator में देख लो आप यह सबका addition करोगे तो 2.176 मिलेगा आमको तो बिना ट्रंकेशन वाले में यह अंसर मिल रहा है ट्रंकेशन में यह मिल रहा है तो इसके अंदर उसके अंदर आप value देखोगे तो मिलेगा तो आपको यहां पर क्या मिलेगा it is equal to y 0.6 minus y 0.6 t means यह ट्रंकेशन वाला है तो यहां पर यह जो उपर आंसर आते हैं यहां पर पहले लिख दिया माइनस सेकंड जो आंसर आते हैं यहां पर लिखा सब्ट्रेक्शन करोगे 0.1296 हमको मिल जाएगा तो यह ट्रंकेशन वाला हमको आंसर मिला में अगर लास्ट हम निकालते हैं तो हमारा इतना जन्रेट होगा अब सर यहां पर आपने दो क्वेशन किये एक तो 0.2 वाला किया और 0.6 वाला किया अगर एक्जाम में आएगा तो वह कैसे हो सकता है तो एक्जाम में आएगा तो दोनों में से कोई एक आ सकता है डबल पूसने के चांसे कम होते हैं अगर आपको यह वीडियो पसंद आए और मेरी चैनल पसंद आए तो प्लीज सब्सक्राइब करो अगर मैं नेक्स्ट वीडियो रखूं तो आपको मेरे नेक्स्ट वीडियो मिलते है इसलिए नोटिफिकेशन भी बेल आइकॉन पे आप सब्सक्राइब कर लेना तो आपको पायदा होगा थ झाल झाल